आज की हमारी ट्रेन जानकारी है ट्रेन नंबर 11404 कोल्हापुर से nagpur के दरमियान में चलने वाली कोल्हापुर नागपुर एक्सप्रेस के बारे में। फर्स्ट इनॉग्रेशन की अगर बात की जाए इस ट्रेन में तो 1 जुलाई 2011 को इस ट्रेन को फर्स्ट टाइम चलाया गया था कोल्हापुर से nagpur railway station के दरमियान में। ट्रेन टाइप की अगर बात की जाए तो ये मेल एक्सप्रेस टाइप की ट्रेन है और रेक जोन की बात की जाए तो सेंट्रल रेलवे जोन इस ट्रेन को ऑपरेट करता है। डिपार्चर की अगर बात की जाए इस ट्रेन में तो ये ट्रेन हर सोमवार और शुक्रवार को दोपहर में बारह बजकर पैंतालीस मिनट को कोल्हापुर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर 2 से रवाना होती है और एक रात चलने के बाद दूसरे दिन nagpur junction railway station के प्लेटफॉर्म नंबर 7 में पहुंच जाती है दोपहर में बारह बजकर शून्य मिनट को। ट्रैवलिंग टाइम की अगर बात की जाए इस ट्रेन में कोल्हापुर से nagpur रेलवे स्टेशन के दरमियान में 23 घंटे 15 मिनट का समय लगाती है यह ट्रेन। इस दरमियान में इस ट्रेन के 20 स्टॉप होते हैं और टोटल डिस्टेंस एक हज़ार सौ तीस किलोमीटर का सफ़र तय करती है। और एज स्पीड की अगर बात की जाए तो 45 किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से चलती है और Max Permissible Speed की बात की जाए तो 110 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ये ट्रेन चलती है। पेंट्री और कैटरिंग की बात की जाए इस ट्रेन में तो पेंट्री कार लगा हुआ नहीं रहता है। ऑनबोर्ड कैटरिंग और ई कैटरिंग की फैसिलिटी आप लोग को इस ट्रेन में देखने के लिए मिल जाती है। रेक की अगर बात की जाए इस ट्रेन में तो आईसीएफ रेक के कोच लगे रहते हैं। हर कोच कंपोजिशन की बात की जाए इस ट्रेन में तो एसएलआर के 2 कोचेज लगे रहते हैं, जनरल के 3 कोचेज लगे रहते हैं, स्लीपर के 10 कोचेज लगे रहते हैं, एसी 3 टायर के 4 कोचेज लगे रहते हैं, एसी 2 टायर का 1 कोच लगा रहता है। टोटल इस ट्रेन में 20 कोचेज लगे रहते हैं। टिकट प्राइस की अगर बात की जाए इस ट्रेन में कोल्हापुर से nagpur रेलवे स्टेशन के दरमियान में तो जनरल में आप लोगों को दो सौ पचासी रुपये देने होंगे, स्लीपर में आप लोगों को चार सौ पंचानवे रुपये देने होंगे, एसी 3 टायर में आप लोगों को एक हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपये देने होंगे और इसी के साथ में एसी 2 टायर में एक हज़ार नौ सौ पंद्रह रुपये देने होंगे कोल्हापुर से nagpur रेलवे स्टेशन के दरमियान में। रेक शेयरिंग की अगर बात की जाए इस ट्रेन में तो यह ट्रेन अपने रेक शेयर करती है train number 01417 Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus Kolhapur special express और इसी के साथ में train number 01418 Kolhapur Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus special express के साथ में ये ट्रेन अपने रेक शेयर करती है। लोकोमोटिव की अगर बात की जाए इस ट्रेन में कोल्हापुर से nagpur रेलवे स्टेशन के दरमियान में पूना लोको शेड का W D P four D power diesel locomotive इस ट्रेन में लगाया जाता है। स्टेशन और शेड्यूल की बात की जाए इस ट्रेन में तो ये ट्रेन दोपहर में बारह बजकर पैंतालीस मिनट को कोल्हापुर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर 2 से रवाना होती है। इस ट्रेन का पहला स्टॉप होता है Miraj junction railway station. Arrival time होता है एक बजकर पचास मिनट और पंद्रह मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। अब तक इस ट्रेन ने छियालीस किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। इस ट्रेन का दूसरा स्टॉप होता है Sangola railway station. Arrival time होता है तीन बजकर अड़तीस मिनट और दो मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। इस ट्रेन का तीसरा स्टॉप होता है Pandharpur railway station. Arrival time होता है चार बजकर पाँच मिनट और पाँच मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। इस ट्रेन का चौथा स्टॉप होता है Kurduwadi junction railway station. Arrival time होता है पाँच बजकर बीस मिनट और पाँच मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। अब तक इस ट्रेन ने दो किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। इस ट्रेन का पांचवा स्टॉप होता है Barsi town railway station. Arrival time होता है छह बजे का और दो मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। इस ट्रेन का छठवां स्टॉप होता है Osmanabad railway station. Arrival time होता है छह बजकर बयालीस मिनट और तीन मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। इस ट्रेन का सातवां स्टॉप होता है Latur railway station. Arrival time होता है आठ बजकर पंद्रह मिनट और पाँच मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। इस ट्रेन का आठवां स्टॉप होता है Latur road junction railway station. Arrival time होता है नौ बजकर पच्चीस मिनट और दस मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। अब तक इस ट्रेन ने चार सौ इक्कीस किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। इस ट्रेन का नौवां स्टॉप होता है Parli Vaijnath junction railway station. Arrival time होता है बारह बजकर तीस मिनट और बीस मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है और अब तक इस ट्रेन ने चार सौ चौरासी किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। इस ट्रेन का दसवां स्टॉप होता है Parbhani junction railway station. Arrival time होता है दो बजकर अठारह मिनट और दो मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। अब तक इस ट्रेन ने पाँच सौ अड़तालीस किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। इस ट्रेन का ग्यारहवां स्टॉप होता है Purna junction railway station. Arrival time होता है दो बजकर पचपन मिनट और पाँच मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है और अब तक इस ट्रेन ने पाँच सौ सतहत्तर किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। इस ट्रेन का बारहवां स्टॉप होता है Hingoli Deccan railway station. Arrival time होता है चार बजकर उनतीस मिनट और एक मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। इस ट्रेन का तेरहवां स्टॉप होता है Washim railway station. Arrival time होता है पाँच बजकर नौ मिनट और एक मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। इस ट्रेन का चौदहवां स्टॉप होता है Akola junction railway station. Arrival time होता है सात बजकर बीस मिनट और पाँच मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। अब तक इस ट्रेन ने सात सौ चौरासी किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। इस ट्रेन का पंद्रहवां स्टॉप होता है Murtizapur junction railway station. Arrival time होता है सात बजकर पचपन मिनट और पाँच मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। अब तक इस ट्रेन ने आठ सौ बाईस किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। इस ट्रेन का सोलहवां स्टॉप होता है Badnera junction railway station. Arrival time होता है आठ बजकर बावन मिनट और तीन मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। अब तक इस ट्रेन ने आठ सौ तिरसठ किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। इस ट्रेन का सत्रहवां स्टॉप होता है Dhamangaon railway station. Arrival time होता है नौ बजकर उनतीस मिनट और एक मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। इस ट्रेन का अठारहवां स्टॉप होता है Pulgaon railway station. Arrival time होता है नौ बजकर अड़तालीस मिनट और एक मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। इस ट्रेन का उन्नीसवां स्टॉप होता है Wardha junction railway station. Arrival time होता है दस बजकर बीस मिनट और दो मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। अब तक इस ट्रेन ने नौ सौ उनसाठ किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। इस ट्रेन का बीसवां स्टॉप होता है Ajni railway station. Arrival time होता है ग्यारह बजकर तेईस मिनट और दो मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है। इस ट्रेन का लास्ट डेस्टिनेशन होता है nagpur junction railway station. ये train nagpur junction railway station के प्लेटफॉर्म नंबर सात में पहुंच जाती है दोपहर में बारह बजकर शून्य मिनट को और अब तक इस ट्रेन ने एक हज़ार सैंतीस किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। तो ये थी आप लोगों के लिए ट्रेन नंबर 11404 kolhapur से nagpur के दरमियान में चलने वाली kolhapur nagpur express की फुल इन्फॉर्मेशन। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Junaid Vlogs को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। आपके लाइक और सब्सक्राइब करने से मुझे और मोटिवेशन मिलता है न्यू वीडियोस बनाने का। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।